नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि शिक्षकों का वेतन अब payroll सिस्टम से आएगा। उसमें मैंने बताया था कि जल्द ही ये लागू होने वाला है और आपका अगस्त माह का वेतन सितंबर माह में payroll सिस्टम से ही आएगा। payroll सिस्टम की खास बात है कि वो एक तारीख को वेतन आपके खाते में प्रेषित हो जाएगा। तो साथियों, आज payroll सिस्टम लागू हो चुका है। आपको जल्द ही आप, आपके ब्लॉक के व्हाट्सएप ग्रुप पर एक लिंक मिलने वाला है, जिस लिंक पर आपको क्लिक करके अपनी कुछ सूचनाएँ देनी है। जो सूचनाएँ आपकी मानव संपदा पोर्टल पर अपने आप फीड हो जाएँगी और जब वे सूचनाएँ फीड हो जाएँगी तो आपका वेतन अपने आप आपके खाते में प्रेषित कर दिया जाएगा। यानी कि payroll सिस्टम आपके वेतन के संबंधित सारी जानकारी उसके पास होंगी, आपका कितना टैक्स कटता है, सभी चीज़, आपकी कितनी छुट्टियाँ हैं, सबको वो अपने आप ले लेगा और वेतन आपके खाते में प्रेषित हो जाएगा। मेरे ब्लॉक में payroll सिस्टम लागू हो चुका है और यहाँ पर मेरे ब्लॉक में लिंक जनरेट हो चुका है। मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा किस तरह से उस लिंक पर क्लिक करके हम अपनी सूचनाएं देंगे और अपनी सूचनाएं देने के बाद फिर हमारा वेतन payroll सिस्टम से आएगा। तो चलिए जानते हैं, देखते हैं कैसा है वो लिंक और उसमें क्या-क्या सूचनाएं देनी है। इसके लिए मैं सबसे पहले अपना व्हाट्सअप ओपन कर लेता हूं। व्हाट्सअप ओपन करने में इस तरह का लिंक आपको मिल जाएगा। payroll ऑनलाइन वेतन के लिए डाटा फीडिंग हेतु प्रविष्टियां, विकासखंड चरथावल मुजफ्फरनगर, यानी कि ये हमारे मुजफ्फरनगर का एक ब्लॉक है, वहाँ पर लिंक जनरेट हो चुका है। सभी प्रधानाध्यापक, इंचार्ज अध्यापक अपने विद्यालय के समस्त स्टाफ से निम्न फॉर्म त्रुटि रहित भरवाकर शीघ्र भिजवाएं ताकि समय से ऑनलाइन वेतन की प्रक्रिया पूर्ण हो सके। विकासखंड चरथावल। इसी तरह का लिंक आपको भी जल्द ही एक या दो दिन में ही आपके ब्लॉक के व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आपको मिल जाएगा। आपको इस लिंक पर क्लिक करके अपनी सूचनाएं बिल्कुल सही सही भरनी है। तो चलिए जानते हैं, देखते हैं क्या है इस लिंक में और क्या-क्या सूचनाएं हमें देनी है। सबसे पहले हम लिंक पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये लिंक हमारा खुल जाएगा। देखो इसमें लिख रहा है सबसे ऊपर ही payroll ऑनलाइन वेतन के लिए डाटा फीडिंग हेतु प्रविष्टियां विकासखंड चरथावल मुजफ्फरनगर, यानी जो भी आपका विकास खंड होगा उसमें इसमें जानकारी होंगी।
इसमें रिक्वायर्ड क्या क्या है? सबसे पहले इसमें आपका नंबर वन पर मानव संपदा आईडी यानी E H R M S code आपको भरना है, तो आप इसमें अपना E H R M S code भर देंगे। दूसरे नंबर पर आता है एम्प्लॉय नेम, कैपिटल लेटर्स में आप अपना नाम इसमें भर देंगे। सभी सूचनाएं आपकी कैपिटल लेटर्स में होंगी। और father's name, female teachers write father's name only instead of husband name, यानी फीमेल टीचर्स को भी फादर्स का नेम लिखना है, ना कि हस्बैंड का नेम, ये ध्यान रखना है। और जो जेंट्स टीचर है उन्हें फादर्स नेम लिखना है, यानी कि फादर्स नेम जेंट्स को भी लिखना है और महिला को भी। ये नहीं है कि महिला टीचर अपने हस्बैंड का नाम लिख दें। चौथा कॉलम है एम्प्लॉय डेजिग्नेशन, यानी एम्प्लॉय का डेजिग्नेशन क्या है। Headmaster upper primary level, assistant teacher upper primary level, headmaster primary level, assistant teacher primary level, अनुदेशक, शिक्षा मित्र, पियोन, क्लर्क, ये सब चीज़ आप उसमें से भर देंगे। नंबर चार पे आता है स्कूल नेम, यहाँ पर आप अपने स्कूल का नेम लिख देंगे। नंबर पाँच पे, नंबर छः पे आता है पैन कार्ड नंबर, आपके पैन कार्ड का नंबर क्या है वो इसमें आपको फीड करना है, अपने पैन कार्ड का नंबर। नवन नंबर सेवन पे आता है आधार नंबर, यानी कि आपका आधार नंबर क्या है। उसके बाद नंबर एट पे आता है बैंक नेम, यानी सैलरी अकाउंट, यानी आपको अपनी सैलरी का अकाउंट इसमें डालना है। बैंक ब्रांच नेम, यानी बैंक के ब्रांच का नाम आपको यहाँ पर डालना है। नंबर दस पे आता है बैंक का आईएफएससी कोड, यानी जो बैंक नेम है नंबर आठ पे, इसमें आपको अपने बैंक का नाम लिखना है, जो भी आपका नाम है, पंजाब नेशनल बैंक है, स्टेट बैंक है, आठ नंबर पे इसमें सैलरी अकाउंट वाला जिसमें आपकी सैलरी आती है उस बैंक का नाम लिखना है। बैंक ब्रांच नेम लिखनी है, कौन सी बैंक ब्रांच है। उसके बाद बैंक आईएफएससी कोड आपको इसमें लिखना है। नेक्स्ट आता है ग्यारहवां कॉलम बैंक अकाउंट नंबर, इसमें आपका बैंक अकाउंट नंबर लिखना है और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये सारी डिटेल आपकी मानव संपदा पोर्टल पर फीड हो जाएंगी। और जब साथियों इन डिटेल्स को देने में बिल्कुल भी गलती मत करना, ये डिटेल्स अगर आपने थोड़ी सी भी गलती कर दी तो आपका वेतन किसी और के खाते में प्रेषित हो सकता है। इसलिए सूचनाओं को बड़े ध्यान से भरिए और जैसे ही आप ये सूचनाएं सबमिट कर देंगे तो ये सारी सूचनाएं आपके मानव संपदा पोर्टल पर ऑटोमेटिक फीड हो जाएंगी और मानव संपदा पोर्टल पे payroll सिस्टम लागू हो चुका है। अब आपको payroll सिस्टम से वेतन होगा। साथियों payroll सिस्टम के बारे में मैंने आपको एक वीडियो बनाई थी, उस वीडियो में मैंने आपको डिटेल्स में बताया था।
कि payroll सिस्टम से सैलरी स्लिप भी जनरेट कर सकते हैं, फॉर्म 16 भी ले सकते हैं, आपकी उसमें फुल डिटेल्स होगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक शिक्षक के हित में ये बहुत ही अच्छा कार्य किया गया है। अब आपको जाके ऑफिस के चक्कर नहीं काटनी पड़ेंगे कि आपको अपना सैलरी स्लिप लेना है या आपको फॉर्म 16 लेना है। इसके साथ साथ जब आपको फॉर्म 16 भी यहीं से मिल जाएगा तो आप अपना आयकर रिटर्न भी ऑनलाइन कर सकते हैं। मैं उसके लिए कई वीडियो बना रहा हूँ। पिछली वीडियो मैंने बनाई थी जिसमें मैंने सभी धाराओं के बारे में बताया था। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि इनकम टैक्स पोर्टल पे रजिस्टर कैसे करना है, इनकम टैक्स रिटर्न कैसे करना है, इनके लिए मैं अलग-अलग वीडियो बनाऊंगा। साथियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। इसके साथ साथ मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक सेंड कर दूंगा, आप चाहें तो उस ग्रुप से जुड़ सकते हैं। मेरी सभी वीडियो उस ग्रुप पर आपको आसानी से मिल जाएगी। और अगर अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।